हेलो दोस्तों मैं हूँ आपकी मसारत पर्वीन और आप देखने पर्वी इस किचन तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं लेमन पेपर चिकन तो लेमन पेपर चिकन बनाने के लिए यहां पर हमने एक किलो चिकन लिया है आप देख सकते हैं मसालों में हमने यहां पर आप देख सकते हैं अद्रक लस्म का पेस्ट पूटिवी मिर्च पूटिवी काली मिर्च लेमन जूस हरी मिर्च बीच में से काट दिया है अद्रक कटी हुई मक्षन करीब पचास ग्राम दो तेज़ पत्ते दो लॉम दो छोटी लाइची और एक आधा टुकड़ा आधा इसकी टुकड़ा दाल चीनी एक कटोरी भरके दही नमक नीवू कटा हुआ धनिया एक कटोरी भरके तो चलिए चलते हैं लेमन पेपर चिकन बनाने के लिए यहां पर हम पने ओईल लिया है रिफाइंड अप्श आप अब आएल डाल भी सकते हैं नहीं पूरा यूज कर सकते हैं लेकन हमने आपस रिफाइंड का भी यूज किया है बटर का यूज किया है बटर हम बाद में फिर एक चमच डालेंगे अब इसमें ऐड कर देखें चिकन अब एक की अब्धार हम बहुत ही जल्दी बनने वा करें जट पर टी रेसिपी बन जाती है और बहुत ही अच्छी होती है मज़े की होती है टेस्टी होती है एड़ करते हैं इस मनमक कि अच्छी है कि अच्छी है कि अच्छी है कि हमने इसे पांच मिनट के लिए छोड़ दिया था देखिए इसका कलर चेंच हो गया है अब इसमें हम मैट करते हैं सबसे पहले अध्रक लसन का पेस्ट हिस्टे से चला देंगे एड़ करते हैं कुटीवी काल मिर्च एक चमच कुटीवी लाल मिर्च लेमन जूस हर इमिच हमने बीच में से काट ली थी चार पांच वह भी आट कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे दो तेज पत्ता दो हरी लाची दो लॉंग एक आधा इच दालचीनी का टुकड़ा यह भी शामिल कर देंगे अब हम इसे पंदरा मिनिट के लिए लिल लगा देंगे दही आट कर लें उसके बाद से इसे मिक्स कर लें अच्छे से हमारे सारे मसाले मिक्स हो गए है अब हम इसे पंदरा मिनिट के लिए लिल लगा देंगे ताकि इसका पानी भी और निकलेगा उसी के अंदर इसको गलाना है यह पंदरा मिनिट के बाद हमने इसका धकन उठाया देखिए इसका पानी रिविल्स हो गया है अब हम इसमें कटी हुई अद्रक डालेंगे और थोड़ी सी हम गानिशिंग के लिए बचा लेंगे अधनिया भी दाल देंगे थोड़ी सी अधोड़ी गानिशिंग के लिए बचा देंगे पुटी वी काली में एक चमच और एड़ कर देंगे इसे अच्छे से मिला देंगे अब हम इसे दस मिट के लिए फिर लिड लगा देंगे दस से पांच मिट के लिए दस मिट हमारे हो चुके हैं हमारे चिकने देखिए तोयल छोड़ दिया यहां पर हम क्रीम डाल रहें एक कटोरी है अफशनल है आप डाले यह ख ऑत लें अजलिए कोई बात नहीं है यहां पर हमने एक चमच बटर भी यूज के आर ये च्रीम डाह रहे हैं क्रीम ऑफिशनल है आपकी मर्जी है आप क्रीम डाल भी सकते हैं या नहीं भी लेकिन अमनी यहां पर क्रीम भी यूज की है इस क्रीम से इसका जो है टेक्स्चर और इसका जो फ्लेवर होता है और निखर के आता है रहे हमारा लेमें पेपर चिकन एकदम रेडी है मशाला आपको अच्छा यह अच्छा तेयार हुआ है आप दोस्तों अगर आपको यह रेशीप अच्छी लगे तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा सब्सक्राइब करिएगा बैल आइकन जरू प्रेस करिए गा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की फ्रेश नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकी तो चलिए जैसे हम हर वीडियो में आपको खा के दिखाते हैं तो इसमें भी आपको खा के बताते हैं कैसा बना है आप इसे रोटी से नान से खोल्चे से हर चीज से खा सकते हैं अए माशालला से बहुत अच्छा बना है आप जरू ट्राइ करिए और मुझे कॉमन्ट बाक्स में जरूर बताईगा कि आपको यह रैसिपी कैसी लगी इंशालला अगली रेसिपी में फिर मुलकात होगी मिलते हैं तब तक के लिए अल्ला हाफिज दौा में याद रखेगा तक के लिए के लिए रखेगा हैं तक के लिए को अल्ला हाई रखेगा हैं